Bihar में हल्की सी बारिश क्या हो गई कि सुशासन बाबू का स्वास्थ्य विभाग डूबने लगा और मरीज परेशान हो गए। एक दो नहीं, कई सदर अस्पतालों की स्थिति जो है वो दयनीय हो गई और घुटने भर पानी को पार करके मरीज जो है वो hospital में पहुंच रहा है। जिस hospital में पहुंच रहा है उसके इमरजेंसी वार्ड की भी स्थिति कुछ ऐसी ही है। बेड पानी में लगा हुआ है और जो बेड है उसका हिस्सा लगभग 20 से 30 प्रतिशत पानी में है। कहाँ का है ये मामला, किस तरीके से सुशासन बाबू के स्वास्थ्य विभाग का पोल खुल रहा है और किस तरीके से मंगल पाण्डे जिन्होंने ये कहा है कि स्वास्थ्य विभाग को बेहतर बना दिया है, उनके सारे दावे झूठे साबित हो रहे हैं। इसी के बारे में बातचीत करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. सुशासन बाबू की सरकार Nitish Kumar लगातार इस बात का जिक्र करते हैं कि उन्होंने स्वास्थ्य विभाग को काफी बेहतर बना दिया है, उन्होंने कई सारे नए hospital भी खोल दिए हैं, लेकिन एक hospital जो दुरुस्त दिखाई दे दे ना बाबा ना, ऐसा हो ही नहीं सकता। और ऐसी ही स्थिति Gopalganj और Sasaram से सामने आ रही है, जहां दोनों सदर अस्पतालों में पानी घुस गया है। पानी इतना ज्यादा घुसा है कि लगभग जो बेड लगा हुआ है उसका 20 से 30 प्रतिशत हिस्सा पानी में डूब गया है। इमरजेंसी वार्ड में जो लोग हैं वो बड़ी मुश्किल से पहुंच पा रहे हैं, मशक्कत के साथ पहुंच पा रहे हैं। Sasaram में स्थिति और ज्यादा भयावह है, जहां नाली का पानी इतना ज्यादा बढ़ गया है कि लोग परेशान हो गए हैं और नाली का पानी hospital में घुस रहा है। मतलब लोग hospital पहुंच रहे हैं इलाज कराने के लिए और कई सारी बीमारी को लेकर अपने घर आ रहे हैं। और इसी के ऊपर जो स्वास्थ्य विभाग है, इसी के ऊपर Nitish Kumar हैं, इसी के ऊपर जो है मंगल पाण्डे लगातार दावा करते आए हैं कि उन्होंने स्वास्थ्य विभाग को बहुत बेहतर बना दिया है। इतना बेहतर बना दिया है कि पहली बारिश जो सदर hospital है वो नहीं झेल पा रहे हैं, चाहे Gopalganj का हो चाहे Sasaram की स्थिति कही जाए। हल्की सी बारिश के बाद जो बारिश का पानी है वो अस्पताल में घुस गया है और पानी इतना ज्यादा घुसा हुआ है कि लोग परेशान हैं। मरीज कहीं ना कहीं ये देख के और ज्यादा मुश्किलों में फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, वो और ज्यादा परेशान है। एक तो बीमारी से लोग कराह रहे हैं और कराहते हुए जैसे तैसे उनको लाद के तीन चार लोग उठा के ले जा रहे हैं, क्योंकि गाड़ी अंदर जा नहीं पा रही है। बारिश का पानी इस तरीके से लगा हुआ है और hospital के ये आलम है कि जितने भी दावे हैं मंगल पाण्डे के, जितने भी दावे हैं Nitish Kumar के, वो सब के सब फेल दिखाई दे रहे हैं। अब Nitish Kumar या मंगल पाण्डे इस बात का जब जिक्र करते हैं कि हमने स्वास्थ्य विभाग को बेहतर बना दिया है, तो उनका पोल खुल रहा है। ये पहली बारिश में उनके जो hospital हैं वो। अब सोचिए जरा, मंगल पाण्डे जी जो पता नहीं किस मस्ती में सो रहे हैं, उनको तो कोई फिक्र है ही नहीं, क्योंकि उनका इलाज इन सदर अस्पतालों में तो होने वाला नहीं। उनका तबीयत बिगड़ेगा तो सीधे एम्स चले जाएंगे या फिर विदेश के किसी बड़े hospital में चले जाएंगे। मंत्री जी हैं, पैसों की कोई कमी नहीं है, उनके पास कोई पैसों का वो दुख नहीं है, तो आराम से विदेश में जाके अपना इलाज करवाएंगे। उनके पास कई सारे ऑप्शन हैं, लेकिन वो गरीब तबका जिसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उस भरे बरसात के पानी में भी जाने को मजबूर है, अपना इलाज कराने को मजबूर है और कई मरीज कराहते हुए hospital तक पहुंच रहे हैं और इसके ऊपर स्वास्थ्य विभाग जो है आराम फरमा रहा है। जब वहां के hospital के जो भी अधीक्षक है उनसे जब बातचीत किया गया तो बात सामने आया कि भाई वो लोग क्या कर सकते हैं, वो लोग सेवा भाव का काम कर रहे हैं और वो लोग इस बारिश में भी उपस्थित है। चलिए ये तो अच्छा बात है, लेकिन डॉक्टर साहब करे भी तो करे क्या? अगर आखिरकार जो hospital में पानी घुसा है उसमें उनकी क्या गलती है, और जिसकी गलती है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। मंगल पाण्डे जी आराम फरमा रहे हैं, Nitish Kumar बस यूं ही दावे कर रहे हैं और बारिश का पानी जो है वो लगातार सड़कों से होते हुए, नालियों से होते हुए hospital में घुस रहा है। पानी इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि मरीज जैसे तैसे पहुंच पा रहे हैं और कल Gopalganj में इसी दौरान तीन मरीजों की मृत्यु भी हो जाती है। आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन है? अब तो आके इसकी भी जिम्मेदारी ले लीजिए। एम्स खोल के आप जिम्मेदारी ले लेते हैं कि हमने एम्स खुलवा दिया, आप कुछ एक काम करवा लेते हैं तो उसकी भी जिम्मेदारी आके लेते हैं कि हमने ये काम करवा दिया। अब बारिश का पानी जब hospital में घुसा है तो इसकी भी जिम्मेदारी लीजिए। ये भी बताइए कि आप ही के शासनकाल में ऐसा कुछ भी देखने को मिलता है hospital में। ये भी बताइए कि ओटी में जहां पे ऑपरेशन कराने के लिए लोग जाते हैं वहां पे घुटने भर पानी में डॉक्टर खड़े होकर ऑपरेशन कर रहे हैं, इसकी भी जिम्मेदारी ले लीजिए नीतीश बाबू, इसकी भी जिम्मेदारी ले लीजिए मंगल पाण्डे जी। पता नहीं ये तो कहाँ हैं, कहाँ रहते हैं, इनका तो कोई खोज खबर ही नहीं मिल पाता। हालांकि आप इनको खोज दीजिए और अगर खोज पाइए तो उसके बाद कमेंट करके एक बार हमें भी इत्तला कर दीजिए कि आखिरकार मंगल पाण्डे कहाँ हैं। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।